हमारे देश के जो महापुरुष हैं, कभी-कभी महापुरुषों पर भी निबंध लिखने को कहा जाता है। जैसे नेताजी सुभाष चंद्र बोस हैं, महात्मा गांधी हैं, पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं, लाल बहादुर शास्त्री हैं, जैसे इंदिरा गांधी हैं, एस राधाकृष्णन, मदन मोहन मालवीय, जैसे स्वामी दयानंद सरस्वती, विवेकानंद, गुरु नानक देव, महावीर स्वामी, मदर टेरेसा। तो इस तरह से अनेक हमारे जो महापुरुष हैं, किसी एक महापुरुष पर निबंध पूछा जा सकता है। और एक निबंध आता है बच्चों वैज्ञानिक, विज्ञान से संबंधित, जैसे विज्ञान वरदान है अभिशाप, कंप्यूटर, टेलीविजन, अंतरिक्ष में मनुष्य के बढ़ते कदम, और दूरदर्शन है, और टेलीफोनिक जो क्रांति है, ये सब वैज्ञानिक निबंधों के अंतर्गत आते हैं। अब आता है मनोरंजन के आधुनिक साधन जो हैं, जैसे सिनेमा है, दूरदर्शन है, इन पर भी निबंध पूछा जाता है। यद्यपि ये विज्ञान के ही अंतर्गत आ सकते हैं। कभी-कभी संत कवि और लेखकों पर भी जो है निबंध लिखने को कहा जाता है। जैसे आ, संत कबीरदास हैं, लोकनायक तुलसी हैं, रहीम हैं, रसखान हैं, जयशंकर प्रसाद हैं, मैथिली शरण गुप्त हैं, बंकिम चंद्र चटर्जी हैं, मुंशी प्रेमचंद हैं, इन पर भी कभी-कभी निबंध पूछा जाता है। कभी-कभी परिचयात्मक निबंध विवरण के रूप में, जैसे विद्यालय वाटिका है, नदी है, तालाब है, सूर्योदय का दृश्य, कि सूर्योदय का दृश्य कैसा है, इस पर लिखने को कहते हैं। कभी-कभी खेल जगत, खेल जगत में जैसे क्रिकेट मैच है, फुटबॉल है, वॉलीबॉल है, ओलंपिक खेल है, इस पर भी एक न एक निबंध लिखने को कहा जाता है। और आजकल सर्वाधिक जो चर्चित विषय है, जैसे प्रदूषण, आजकल प्रदूषण बहुत चर्चित विषय हो गया है। पर्यावरण प्रदूषण, जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, जैसे प्राकृतिक आपदा, सूखे पर इस तरह के भी निबंध पूछे जाते हैं। जैसे मेला है, प्रमुख दर्शनीय स्थल है, ऐतिहासिक सांस्कृतिक स्थल हैं, और शैक्षिक जगत में जैसे प्रौढ़ शिक्षा है, साक्षरता है, सैनिक शिक्षा है, और जो ज्वलंत विषय हैं जैसे गरीबी, बढ़ती आबादी, भूखमरी, दहेज प्रथा, भ्रष्टाचार और बेरोजगारी की समस्या। और अन्य निबंधों में जैसे छुआछूत है, अंतर्जातीय विवाह है, कन्या भ्रूण हत्या है, आरक्षण है, नारी की स्थिति है, इस तरह के भी निबंध कभी-कभी पूछे जाते हैं। अब आइए कुछ निबंधों की रूपरेखा पर हम चर्चा करें। जैसे एक विषय है राष्ट्रीयता या राष्ट्रीयता के आधार। तो पहले तो जैसा मैंने आपसे बताया था, पहले प्रस्तावना लिखी जाएगी, फिर ये प्रस्तावना में राष्ट्रीयता का महत्व है, फिर राष्ट्र की परिभाषा, भाषा, जाति, संस्कृति, इतिहास और जो समान धर्म आदि में अटूट एकता और स्वतंत्र या स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए अनवरत प्रयत्नशील रहना, एकता की श्रृंखला में आबद्ध। ये तो हो गया राष्ट्र की परिभाषा में सारी बातें आ जाएंगी। अब राष्ट्रीयता के अनिवार्य तत्व क्या-क्या हैं? एक तो राष्ट्रीयता जो है बच्चों भावात्मक गुण है, सामाजिक एकता के लिए परमावश्यक है, राजनैतिक समाज की व्यवस्था, सम्मान सहित स्वाधीनता पूर्वक जीवन यापन की उत्कृष्ट अभिलाषा, ये राष्ट्रीयता के जो अनिवार्य तत्व हैं। किसी विशेष प्रदेश की भौगोलिक एकता, समान जातीय भावना, समान धर्म, समान भाषा, समान इतिहास। अब आता है राजनीतिक गुण, आत्मिक हीनता की समाप्ति और स्वाभिमान की जागृति, राष्ट्र का कल्याण, व्यक्ति के संकुचित स्व का परित्याग, विश्व बंधुत्व की भावना का उदय और संकल्पों और विचारों में दृढ़ता, स्वाधीनता के प्रति अडिग आस्था, ये आ जाएगा राष्ट्रीयता के गुण में। पांचवी रूपरेखा बनेगी राष्ट्रीयता में आजकल कुछ दोष आ गए हैं, वो दोष क्या-क्या हैं? जैसे अत्यधिक राष्ट्रीयता जो है वह जातियों के प्रति हीनता की भावना को जन्म देती है, नीति और धर्म का परित्याग हो जाता है, कभी-कभी स्वार्थमयी संकुचित भावनाओं से आवृत हो जाती है राष्ट्रीयता। अब छठवां है आधुनिक युग में राष्ट्रीयता का स्थान। वास्तव में राष्ट्रीयता अंतर्राष्ट्रीयता के रूप में परिवर्तित हो जाए। संकुचित स्व पर आधारित जो राष्ट्रीयता है उसका परित्याग बहुत आवश्यक है। सह अस्तित्व के सिद्धांत का प्रचार और प्रसार और विश्व को एक परिवार के रूप में मानना। जैसे अपने यहाँ का जो चिंतन है, जो दर्शन है, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। हम पूरे विश्व का कल्याण चाहते हैं, तो वो जब भावना हमारे भीतर पलवत बलवती हो जाए तब आप समझिए कि राष्ट्रीयता जो है वह परिपक्व हो रही है और राष्ट्रीयता से हम अंतर्राष्ट्रीयता की ओर आगे बढ़ रहे हैं। इसके बाद बच्चों लिखा जाएगा उपसंहार। उपसंहार में सुख और शांति के लिए संकुचित स्व को छोड़कर स्वतंत्र राष्ट्र के लिए राष्ट्रीयता तथा विश्व के लिए अंतर्राष्ट्रीयता जो परमावश्यक तत्व है उस पर लिखा जाना चाहिए, उस पर चिंतन होना चाहिए। इसी तरह से महाकवियों पर भी कभी-कभी पूछा जाता है। अभी मैंने चर्चा किया था कबीर तुलसी की, तो जैसे महाकवि सूरदास पर आ गया व्यक्तित्व और कृतित्व। जब महाकवि सूरदास पर आपको लिखना है तो प्रस्तावना में जाएगा साहित्य और साहित्यकार का महत्व। इसके बाद संक्षिप्त जीवन परिचय, जन्म है, शिक्षा दीक्षा है, प्रमुख घटनाएं हैं, उनकी मृत्यु है। इसके बाद सूर के साथ है सूर की भक्ति, जैसे दास्य और सखा भाव की है, इस सख्य भाव के उपासक थे, पुष्टि मार्गीय संप्रदाय से दीक्षित थे। इनके गुरु जो हैं स्वामी वल्लभाचार्य जी थे। और साहित्य सेवा इन्होंने क्या क्या की, मतलब इनकी रचनाएं क्या क्या हैं, जैसे सूर सागर है, सूर सारावली है, साहित्य लहरी है। अब इनका काव्य सौष्ठव कैसा था? काव्य सौष्ठव के अंतर्गत दो बातें आती हैं, भाव पक्ष और कला पक्ष। उपसंहार में दीजिए कि हिंदी साहित्य में सूर का स्थान सूर सूर तुलसी शशि उडगन केशवदास, अब के कवि खद्योत सम जह तह करत प्रकाश। सूर्य को, सूर्य जो है सूर्य की भांति निरंतर प्रकाशमान है। तो इस तरह से महाकवियों पर अगर लिखना हुआ तो उसको उसकी रूपरेखा विभाजित कर लेते हैं। बच्चों, रूपरेखा जब तक आप नहीं बनाएंगे तब तक आप निबंध अच्छे ढंग से नहीं लिख पाएंगे, बल्कि आपके दिमाग में भटकाव आ जाएगा। जैसे कभी-कभी लिखने को आता है, यदि मैं प्रधानमंत्री होता, यदि मैं शिक्षक होता, यदि मैं मुख्यमंत्री होता, यदि मैं नेता होता, प्राध्यापक होता, इस तरह के जो निबंध आते हैं तो पहले इसमें, सबसे पहले इसमें प्रस्तावना जाती है। हर निबंध में प्रस्तावना, भूमिका, विषय प्रवेश बता ही चुका हूं आपको। तो यदि मैं प्रधानमंत्री होता तो भारतीय संविधान और भारतीय शासन प्रणाली में प्रधानमंत्री का क्या महत्व है, ये जाएगा प्रस्तावना में। इसके बाद देश की वर्तमान स्थिति, आज हमारी सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक और नैतिक स्थिति क्या है। यदि मैं प्रधानमंत्री होता तो देश के सर्वांगीण विकास के साथ कुछ और बातों को ध्यान में रखता। ये सब अब वर्तमान स्थिति के बाद जाएगा। जैसे कर्तव्य पालन न करने पर कठोर दंड की व्यवस्था, भ्रष्टाचार फैलाने वाले कर्मचारियों का सेवाओं से निष्कासन, छोटे और बड़े व्यापारियों पर कठोर दृष्टि और कठोर दंड एवं नियंत्रण, अनैतिक व्यक्तियों को भी दंड की व्यवस्था। यदि मैं प्रधानमंत्री होता, व्यक्तिगत चरित्र निर्माण पर विशेष ध्यान, अपराधों पर नियंत्रण पाने के लिए वर्तमान का, कानूनों में आमूलचूल परिवर्तन, देश की आंतरिक शांति एवं समृद्धि पर पूर्ण ध्यान। वास्तव में देश के सर्वांगीण विकास के लिए प्रधानमंत्री की प्रतिबद्धता वो परमावश्यक है। देश के विभाजनकारी और जो विघटनकारी तत्व हैं उनके लिए सजा का प्रावधान, देश के गौरव को डुबोने वाले व्यक्ति को प्राण दंड की व्यवस्था होनी चाहिए। अश्लील और नैतिक पतन कराने वाले जो साहित्य हैं तत्काल उन्हें बंद करवा देना चाहिए। यदि मैं प्रधानमंत्री होता तो निश्चित रूप से इस प्रकार का साहित्य मैं तत्काल बंद कर देता। सिनेमा जगत में जो अभद्रतापूर्ण बातें हैं उन्हें कभी भी अनुमति उसकी न देता। नशीली वस्तुओं का उत्पादन उपभोग पर जो है प्रतिबंध लगा देता। तो इस तरह से यदि मैं प्रधानमंत्री होता या मुख्यमंत्री होते, शिक्षा मंत्री होते, जैसे यदि मैं शिक्षक होता, तो जिसके जो दायित्व हैं, जो कर्तव्य हैं, उन पर चर्चा की जानी आवश्यक है, उसको इसमें लिखा जाता है। इसके बाद बच्चों उपसंहार आता है। उपसंहार में देश का कल्याण कैसे हो, जो हमने अभी आपको बताए जिन बिंदुओं पर, उन बिंदुओं पर ध्यान देते हुए प्रधानमंत्री पद पर रहकर हम देश को विकास की ओर निरंतर अग्रसित करते। और इसी तरह से बच्चों कभी-कभी आता है साहित्य और समाज, साहित्य और समाज निबंध कैसे लिखेंगे? तो प्रस्तावना पहले जाएगी, भूमिका, विषय प्रवेश, साहित्य और समाज की परिभाषा और महत्व। अगर साहित्य और समाज पर हम निबंध लिख रहे हैं तो पहले साहित्य और समाज की परिभाषा, इसके बाद साहित्य और समाज का संबंध क्या है, साहित्य का समाज से जो अविच्छिन्न संबंध है, अन्योन्याश्रित संबंध है, दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। जैसा समाज होगा उस तरह का साहित्य सृजित होगा, और अगर साहित्य अच्छा है तो वो समाज को दिशा दृष्टि देने में समर्थ होगा।
इसी तरह से हिंदी साहित्य के इतिहास के जो विभिन्न काल हैं उनका उदाहरण देते हुए हम उपसंहार की ओर जाते हैं। उपसंहार में समाज की छाया में साहित्य पैदा और पुष्ट होता है। साहित्य के पथ प्रदर्शन में समाज को श्रेय और प्रेय दोनों प्राप्त होते हैं। इन सब का उल्लेख किया जाना चाहिए। अच्छा, सूक्ति परक निबंध भी लिखने को आते हैं, जैसे पर उपदेश कुशल बहु तेरे, एक सूक्त दे दिया जाता है, या साहित्य समाज का दर्पण है, या परहित सरिस धर्म नहीं भाई, एक अर्धाली दे दिया, छोटा सा सूत्र दे दिया और इस पर आपको निबंध लिखना होता है। तो पर उपदेश कुशल बहुतेरे पर निबंध लिखने के लिए पहले आप लिखेंगे प्रस्तावना। प्रस्तावना में उपदेश का महत्व और प्रभाव। इसके बाद आता है उपदेश का महत्व और गौरव क्या है राष्ट्र निर्माण के क्षेत्र में, समाज सुधार के क्षेत्र में, पथ प्रदर्शन के रूप में, एक दिशा दृष्टि के रूप में, दिशा निर्देशक के रूप में यह सूक्त जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। उपदेशक की कथनी और करनी में साम्य हो, इसका उल्लेख होना चाहिए। साम्य जो है प्रभावशाली और कृत्रिम न हो, जो साम्य है वो प्रभावशाली हो, बनावटी न हो और सारहीन न हो। और करनी के अभाव में उपदेशों की जो स्थिति है वह निर्जीव हो जाती है, माने वो सजीव नहीं होता उपदेश। कहते तो सभी लोग उपदेश देते हैं, लेकिन अपने जीवन में उसको उतारते नहीं हैं। तो इस तरह का लेख किया जाना चाहिए और सजीव उपदेश की तभी सार्थकता है। फिर उपसंहार है। उपसंहार में आप लिखे उपदेश देना सरल है। आंतरिक और बाह्य आचरण में साम्य रखते हुए उपदेश देना जो है प्रभावपूर्ण होता है। ऐसे ही बच्चों श्रम का महत्व है, इसमें प्रस्तावना है, श्रम की आवश्यकता, महत्ता और श्रम से विकास, जैसे शारीरिक है, मानसिक है, पारलौकिक है और, और शांति को देने वाला है, अंतःकरण की शुद्धि के लिए है, विचारों की पवित्रता के लिए है, ये श्रम का विशेष महत्व है, इसे हम लिखेंगे। फिर अत्यधिक श्रम अगर किया जाए तो उससे हानि क्या है? यह शक्ति का ह्रास, शारीरिक अवनत, बुद्धि में शैथिल्य और विवेक शून्यता तक आ जाती है कभी-कभी। फिर उपसंहार, सुखी जीवन और समृद्ध राष्ट्र के लिए श्रम जो है अपरिहार्य है, आवश्यक है। इसी तरह से विज्ञान की देन अभी मैं चर्चा कर चुका था। आज का जो युग है बच्चों, विज्ञान का युग है। तो ज्ञान और विज्ञान का महत्व और उसकी महत्ता का प्रतिपादन ये हम प्रस्तावना में लिखेंगे। इसके बाद विज्ञान की आवश्यकता क्या है, आज जो हमारी समस्याएँ हैं, उन्हें दूर करने के लिए संघर्ष है, सुख, शांति, ज्ञानवर्धन, सभी क्षेत्रों में विज्ञान जो है, वह परम उपयोगी हो गया है। आधुनिक युग में विज्ञान की देन क्या है, इसको आप क्रम से लिख दीजिए। मनोरंजन के क्षेत्र में, ज्ञान के क्षेत्र में, यात्रा, युद्ध, रोग, दैनिक उपयोग, कृषि, जीवन, सभी क्षेत्रों में विज्ञान अपना वर्चस्व जमाए हुए है। फिर विज्ञान की देन लिखने के बाद ये लाभप्रद है, सुखद है, आनंद देता है, समय की रक्षा करता है, अनेक सुविधाएँ हमें मिलती हैं। लेकिन बच्चों, अगर विज्ञान का दुरुपयोग किया गया तो ये विध्वंसकारी भी हो सकता है। इससे क्या है, व्यक्ति श्रम से बचने लगता है, श्रमहीनता, अकर्मण्यता, बेरोजगारी और विनाश की प्रवृत्ति में वृद्धि। ये जो एटॉमिक एनर्जी है, ये विज्ञान की देन है। अगर इसका दुरुपयोग किया गया तो क्षण भर में सब कुछ समाप्त हो जाता है। तो अब फिर आइए उपसंहार पर। उपसंहार में माने बुद्धिमत्ता और कुशलता एवं जो कल्याणकारी प्रवृत्ति है, उस पर आप इसके निष्कर्ष में दीजिए कि विज्ञान का हम सदुपयोग करें, दुरुपयोग नहीं। अब भारतीय, कभी-कभी भारतीय नारी का आदर्श, इस पर भी निबंध पूछते हैं, रूपरेखा कैसे बनाएंगे। तो इसकी रूपरेखा में पहले आप दीजिए प्रस्तावना, इस सृष्टि में नारी का क्या महत्व है। पहले हम प्रस्तावना देंगे, उसमें सृष्टि में नारी का महत्व क्या है उसका प्रतिपादन करेंगे। फिर जो हमारे भारतीय नारी है उसमें श्रद्धा है, शांति है, संतोष है, त्याग है, तितिक्षा है, इसकी वो प्रतिमूर्ति है, इसको हम प्रतिपादित करेंगे। और भारतीय नारी के जो आदर्श हैं वह वीर बाला है, वीर पत्नी है, माता है, त्याग, सहनशीलता, प्रेम, बलिदान, समर्पण की प्रतिमूर्ति है, वह विदुषी है और पवित्रता का आगर है और गृह कार्य दक्ष है, वो मिष्ट है, शिष्ट है और मितव्ययी है, धर्म प्राण है, समाज और राष्ट्र के कल्याण की उन्नायिका है। आप इन सारे विशेषणों को, विशेषताओं को रख दीजिए। इसके बाद आप आ जाइए उपसंहार पर। तो नारी के भारतीय आदर्शों में ही देश का कल्याण समाया हुआ है। तो जैसे आधुनिक शिक्षा पद्धति गुण और दोष, ये बहुत कई बार ये पूछा जा चुका है। तो इसको लिखने के लिए पहले प्रस्तावना है जिसमें हम शिक्षा के महत्व का प्रतिपादन करेंगे। फिर प्राचीन शिक्षा पद्धति जैसे ब्रह्मचर्य आश्रम, गुरुकुल निवास और गुरु सानिध्य में रहकर अध्ययन, सेवा, जैसे इसको प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया, गुरु आश्रम में रह करके विनम्रता पूर्वक हम शिक्षा ग्रहण करते थे, उन सब का उल्लेख बहुत ही आदर और सम्मान से किया जाना चाहिए। सक्रिय एवं रचनात्मक शिक्षा थी और शारीरिक एवं मानसिक विकास के लिए वो शिक्षा बहुत ही उपयुक्त थी। अब आज की जो शिक्षा है, आज की शिक्षा निश्चित रूप से आपको सूचना परक जानकारी देने में बहुत आगे है। हमारी जो आस्थाएँ हैं वो विखंडित हो रही हैं और शिक्षा जो है जीवन की तैयारी का नाम है। जब अच्छा, चूँकि ये जो शिक्षा है, यह जो विद्या है, प्राचीन काल में जब गुरुकुल परंपरा थी तो इसका जो उद्देश्य रखा गया था, सा विद्या या विमुक्तये, हर तरह से विद्या जो है, ज्ञान जो है, हमें मुक्त करता है, अंधकार से प्रकाश की ओर ले जाता है, हमें अज्ञानता से मुक्त करता है, अशिक्षा से मुक्त करता है, गरीबी से मुक्त करता है, बेरोजगारी से मुक्त करता है। तो शिक्षा का जो उद्देश्य है बहुत व्यापक है। क्या आज के समय में शिक्षा के जो उद्देश्य हैं वे पूरे हो रहे हैं, इसे लिखा जाना चाहिए। आज की शिक्षा पद्धति आपको ऐसा नहीं लगता कि निरुद्देश्य है, बिना उद्देश्य के है, अक-, अकर्मण्यता की ओर उन्मुख करने वाली है, आलस्य और पुरुषार्थहीनता को प्रेरित करती है। ये शारीरिक, मानसिक, आत्मिक, चारित्रिक विकास क्या आज की शिक्षा से हो पा रहा है? तो ये सारी बातें आपको अपने चिंतन के माध्यम से लिखनी होंगी, तब ये आधुनिक शिक्षा पद्धति के जो गुण दोष हैं वे सामने आ जाएंगे। इसके बाद उपसंहार, परिवर्तन एवं सुधार हेतु आपके जो सुझाव हैं बहुत सटीक सुस्पष्ट रूप से आ जाने चाहिए। तो बच्चों, इस तरह से निबंध क्या है, निबंध के तत्व क्या हैं और निबंध का विकास कैसे हुआ, निबंध की विशेषताएं क्या होती हैं, निबंध की किस शैली में लिखा जाना चाहिए, हमारे प्रमुख निबंधकार कौन-कौन हुए और निबंध लिखने की रूपरेखा क्या है, कैसे निबंध लिखा जाना चाहिए, इन सब बातों को आपके सामने रखा और निश्चित रूप से हमें पूरा विश्वास है कि आप बहुत अच्छा निबंध लिख सकेंगे।